जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में है, कंपैटिबिलिटी के बारे में है। वृश्चिक राशि के लोग किन राशियों को प्यार करेंगे और ऐसी वो कौन सी राशियाँ हैं जो खुद आपके पास चलकर आएंगी और आपकी जोड़ी किस राशि के साथ सबसे ज़्यादा शानदार रहेगी। वृश्चिक राशि अष्टम भाव की राशि है, मंगल की राशि है। भगवान शिव और हनुमान जी के दुलारे, एक कॉम्प्लिकेटेड पर्सनैलिटी है वृश्चिक राशि। बहुत आसान नहीं है वृश्चिक राशि को जानना, वृश्चिक राशि को समझना। जब आप किसी से प्यार करेंगे तो किसी भी हद तक जाएंगे और अगर किसी से एक बार मुंह फेर लिया, किसी से एक बार चिढ़ गए तो फिर उसे कभी माफ़ नहीं करते। बहुत ही बुद्धिमान और भावुक, अपने अपमान को कभी ना भूलने वाले होते हैं वृश्चिक राशि के लोग। ये अपने जीवन में हर रिश्ते को बहुत ही शिद्दत से निभाते हैं, चाहे वो प्यार का रिश्ता हो या फिर नफ़रत का, चाहे वो परिवार के साथ हो या दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ। बहुत ही न्यायप्रिय होते हैं। किसी पर अन्याय होता हुआ देख लें तो ये फिर अपनों से भी लड़ जाएं। जीवन में कुछ भी बहुत आसानी से नहीं मिलेगा, जो भी चीज़ मिलेगी बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की मिलती है। धोखा मिलेगा तो ज़बरदस्त धोखा मिलेगा, किसी चीज़ में असफल होंगे तो बहुत कुछ खोना पड़ेगा। झूठे आरोप भी बहुत लगते हैं, लेकिन इनका जो आत्मविश्वास है वो बड़ा कमाल है। किसी भी तरह की सिचुएशन में घबराते नहीं हैं। इनका जो मन है वो बहुत स्ट्रांग है। हालांकि इन्हें सफलता देर से मिलती है, लेकिन जब इन्हें सफलता मिलती है तो दुनिया देखती रह जाती है, इनकी सफलता शोर मचाती है। वृश्चिक राशि के लोग काफ़ी सुंदर होते हैं। जल तत्व की राशि है। जल तत्व की राशि जो भी होगी वो बहुत ही भावुक होंगे और सौंदर्य भी इनमें रहेगा। घर परिवार के मामले में ये बहुत भाग्यशाली होते हैं और परिवार के लिए पूरी तरह से समर्पित भाव रखते हैं। अब बात करते हैं बारह राशियों के साथ आपकी जोड़ी कैसी रहेगी। शुरुआत करेंगे मेष राशि के साथ। मेष और वृश्चिक, आपका प्यार औसत रहेगा। हालांकि मेष राशि भी मंगल की ही राशि है। एक जिद, अनुशासन और लर्निंग पावर, ये आप दोनों में ही बहुत कमाल की हैं। लेकिन आप जल तत्व हैं और मेष अग्नि तत्व। जल और अग्नि का मिलन नहीं हो सकता, ये भी सर्वविदित है। आपके रिलेशनशिप में प्रेम से ज़्यादा टकराव होगा, इसलिए ये जोड़ी अच्छी नहीं बनेगी। वृषभ राशि के साथ में आपकी अच्छी जमेगी। शुक्र की राशि है, तन से भी सुंदर हैं और मन से भी। बहुत जिम्मेदार होते हैं, समझौतावादी होते हैं, पूरी तरह से समर्पित भाव रखते हैं। इसलिए आप हमेशा प्रशंसा करेंगे इनके स्वभाव की।
यह आपके सप्तम भाव की राशि है और सप्तम भाव विवाह का कारक भाव है, इसलिए अगर वृषभ राशि के साथ आपका प्रेम हो, विवाह हो, तो ये अति उत्तम रहेगा। अगली राशि आती है मिथुन राशि। बहुत ज़्यादा सोचते हैं मिथुन राशि के लोग, मेहनती बहुत हैं लेकिन कामों में उलझे रहते हैं, इसलिए सारा समय ये अपने काम पर ही फोकस रखेंगे, आपको वक्त नहीं दे पाएंगे। और आपका स्वभाव कुछ ऐसा है कि आप हर छोटी से छोटी चीज़ को सेलिब्रेट करना चाहते हैं, हर पल को खुलकर जीते हैं, जबकि मिथुन राशि वाले बहुत बड़ी उपलब्धि को ही प्रोग्रेस मानते हैं। द्विस्वभाव की राशि भी है, कंफ्यूज्ड राशि कह सकते हैं, तो यहाँ आपका मिथुन राशि के साथ तालमेल नहीं बैठ पाएगा। कर्क राशि बेहद सौम्य, भावुक और दिल से सोचने वाली राशि, बहुत ही कोमल राशि। ये लोग सिर्फ प्यार के लिए जीते हैं और एक बार किसी के प्यार में पड़ जाते हैं तो अपने जीवन का ताना बाना उसी के चारों ओर बुने रखते हैं। सुंदर भी होते हैं, बुद्धिमान भी होते हैं और अपने घर परिवार के लिए पूरी तरह से नौछावर रहने वाले ये लोग हैं। आपसे तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यार करेंगे क्योंकि आप इनके पंचम भाव में हैं, प्रेम भाव में हैं, इसलिए इनका प्यार आपके लिए पहले से ही तय है। अति उत्तम जोड़ी रहेगी कर्क और वृश्चिक राशि की। अगली राशि की तरफ बढ़ते हैं, सिंह राशि। ये बहुत ही प्रभावशाली राशि है, सूर्य की राशि है, तो इनके अंदर एक गजब का तेज होता है। दिखने में बड़े सख्त लगते हैं लेकिन कोमल मन के भी ये होते हैं। आप सिंह राशि से बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे क्योंकि आप हमेशा इनसे प्रभावित रहेंगे और सिंह राशि को भी आपका प्यार जताना, आपका जो आकर्षण है, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत बढ़िया जमेगी आपकी इनके साथ। कन्या राशि के साथ आपकी जोड़ी देखी जाए तो औसत ही रहेगी क्योंकि ये द्वेष भाव की राशि है। ये आपसे बहुत इम्प्रेस रहेंगे लेकिन आप इनके स्वभाव को लेकर कंफ्यूज रहेंगे। इनका हमेशा आपके ऊपर डिपेंड रहना ये कहीं ना कहीं आपको खटकेगा। आप एक ऐसा जीवन साथी चाहते हैं जो आपसे कंधे से कंधा मिलाकर चले। बढ़ते हैं अगली राशि की तरफ, तुला राशि। तुला राशि के साथ भी आपकी कम निभेगी क्योंकि थोड़े से संकोची स्वभाव के हैं ये भी। मीन मेक बहुत ज़्यादा निकालते हैं। बहुत मुश्किल होता है तुला राशि को खुश करना। और आपका स्वभाव ऐसा है कि अगर कोई आप में कमी निकाले तो ये आप बर्दाश्त नहीं कर पाते, तो ऐसे में झगड़े होंगे आपके बीच में, इसलिए तुला और वृश्चिक की जोड़ी अच्छी नहीं बनेगी। हाँ, अगर एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाना ही है तो ये औसत दर्जे की जोड़ी कही जा सकती है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक और वृश्चिक राशि की जोड़ी इनकी नहीं बन पाएगी क्योंकि जब दोनों ही राशियां इतनी ऊर्जावान रहेंगी तो टकराव बड़ा भयंकर होगा और इसके परिणाम भी भयंकर ही होंगे।
एक समय में आपके बीच प्यार बहुत रहेगा, लेकिन जब बिगड़नी शुरू हो जाएगी तो उस समय पर आप एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन बन बैठेंगे, क्योंकि ऐसी स्थिति में आप दोनों ही एक दूसरे की नहीं सुनेंगे। ये कभी एक दूसरे के सामने झुकेंगे नहीं और एक दूसरे की गलती को भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो वृश्चिक की जोड़ी वृश्चिक के साथ अच्छी नहीं बैठेगी। धनु राशि के साथ भी आपकी नहीं बन पाएगी। बहुत ही बुद्धिमान राशि है, प्रैक्टिकल राशि है। आप इन्हें बहुत प्यार करेंगे, लेकिन आपके प्यार को ये वैल्यू नहीं देंगे। आप बस इनके सामने समझौता ही करते रह जाएंगे और ये कभी आपको समझ भी नहीं पाएंगे। तो क्यों जाना है ऐसे इंसान के पास जो आपको समझे ही ना। कुल मिलाकर बात आपकी बनेगी नहीं धनु राशि के साथ में। मकर राशि बहुत ही उत्तम जोड़ी रहेगी। ये बने ही हैं आपको प्यार करने के लिए। ये हमेशा आपसे आकर्षित रहेंगे, आपकी हर छोटी से छोटी इच्छा को पूरी करने की कोशिश करेंगे। राशि मंडल की सबसे वफादार, सबसे लॉयल राशि है मकर राशि। और अगर कभी इन्हें खबर हुई कि आप इनसे प्यार करते हैं तो ये बिना कुछ सोचे समझे दौड़ते हुए आपके पास आएंगे। अति उत्तम जोड़ी रहेगी आपकी मकर राशि के साथ में। अगली राशि की तरफ बढ़ते हैं, कुंभ राशि। इनके साथ आपकी कम ही बन पाएगी, क्योंकि कुंभ राशि के लोग एक डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी के हैं। ये हमेशा किसी न किसी चीज़ को सुलझाने में लगे रहते हैं। बड़े समाज सुधारक कहे जा सकते हैं। हालांकि जिम्मेदारी तो लेते हैं अपने परिवार की, जिससे प्यार करते हैं उन सब की, लेकिन रोक टोक भी है इनके स्वभाव में। और आपका जो स्वभाव है और आपका जो व्यवहार है वो स्वतंत्र व्यवहार है, आपको रोक टोक बिल्कुल पसंद नहीं। तो यहाँ हर समय आपको यही फील होगा कि आप हमेशा समझौता करते हैं, कहीं ना कहीं आपको बांधा जा रहा है, आपकी भावनाओं को सीमित किया जा रहा है। आप सब चीज़ को एंजॉय करने वाले हैं, जबकि कुंभ राशि के लोग हर चीज़ सोच समझ कर करते हैं। कहीं ना कहीं विचारों का टकराव ये हमेशा आप दोनों के बीच में रहेगा, इसलिए कुंभ के साथ आपकी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं बन पाएगी। मीन राशि, इनके साथ देखा जाए तो आपकी जोड़ी बहुत अच्छी बनेगी। आपका प्यार इनके लिए पहले से तय है, क्योंकि ये आपके पंचम भाव में है, प्रेम भाव में है, बहुत सौम्य है, भावुक हैं और जल तत्व की ही राशि है, बुद्धिमान है, हमेशा एक दूसरे के प्रति आकर्षण बना रहेगा। तो ये कुछ तथ्य हैं जो कि ज्योतिष शास्त्र के आधार पर बने हैं। बाकी मैंने बेमेल जोड़ी की राशियों को भी देखा है जिनकी बड़ी अच्छी निभी है, कामयाब जोड़ी की मिसाल उन्होंने दी है, क्योंकि यहाँ सबसे बड़ी बात होती है प्रेम की, समर्पण की, और जहाँ ये चीज़ें हैं वहाँ हर जोड़ी अपने आप में संपूर्ण है। तो बस विश्वास बनाए रखें अपने पार्टनर पर, उन्हें प्रेम करें, एक दूसरे का सम्मान करें। ये बहुत महत्वपूर्ण है हर रिश्ते को निभाने के लिए। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे बताने के लिए और अपना प्यार मुझ तक पहुंचाने के लिए कमेंट बॉक्स में अपना और अपने पार्टनर का नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर भेजें। साथ ही ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।